हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको। मैं आज बनाने जा रही हूँ कद्दू के पत्ते की साग रेसिपी। ये रेसिपी बनाने का बहुत आसान है और टेस्टी भी लगता है। ये आप रोटी और चावल के साथ भी खा सकते हो। ये साग को ये डंठल से पत्ता को इसी तरह निकालना है और ये सब मैंने निकाल दिया है। अब कद्दू के पत्ते की साग बनाने के लिए हमको चाहिए एक katori kaddu के पत्ते मैं धो के ले लिया, एक katori kaddu, एक katori turei और एक katori ले लिया चार भिंडी काट के, आधा स्पून panch phoron, दो मिर्चा, चार स्पून मुरमुरे, नमक टेस्ट के हिसाब से और बनाने के लिए तेल। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और हमें जाएंगे नेक्स्ट प्रोसेस के तरफ। पहले कद्दू के पत्ते को प्रेशर कुकर में डालना है, बाद में कद्दू और turei डाल के एक कप पानी पानी डाल के एक व्हिसिल आने के लिए वेट करेंगे। अब ये, ये व्हिसिल आ गया है। अब ये मुरमुरे को ग्राइंड करना है। ग्राइंड करने के बाद तड़का लगाए लगाएंगे। कढ़ाई गरम हो चुका है, इसमें डाल देंगे तीन स्पून तेल। और तेल डालने के बाद, तेल गरम होने के बाद डाल दें डालना है panch phoron. Panch phoron तड़कने लगेगा, इसमें डालना है भिंडी
डाल देंगे।
और hara mircha
ये मैं जो हरा मिर्ची लिया था, ये मैं डाल दिया।
डालना है और उसको एक मिनट के लिए फ्राई करना है। फ्राई करने के बाद उसमें डालना है ये बॉईल किया हुआ साग को और दो मिनट के लिए गैस को हाई फ्लेम पे हाई फ्लेम कर देंगे ताकि ये पानी सब सूख जाएगा। दो मिनट के बाद ये हो गया है और दो मिनट के बाद इसमें डालना है मुरमुरे के पाउडर के साथ मैंने नमक डाल के मिला दिया है और ये सब इसमें जो पानी है ये सब सूख जाएगा। ये हो गया है हमारा कद्दू के पत्ते की साग रेसिपी। ये अभी सर्व करना है।
अभी मैं सर्व कर दूँगी। ये आप रोटी के साथ और चावल के साथ खा सकते हो। ये आप इसी तरह बनाइए और खाइए और कैसा लगा मुझे कमेंट करिए। फिर मैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ आपके साथ मिलूँगी। Okay, bye.